क्या यंत्रों का कोई बुरा प्रभाब भी होता है अगर हमसे सही से इस्तमाल ना कर पाएं यहां में कोई गलती यंत्र बता दिया जाए हां बिल्कुल होता है किसी भी चीज का हो यह यंत्रों का ही नहीं है हाओ आड हम यह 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 यहंत्र पाही नहीं है अबंग है आफ भावतिक में संशार में किसी भी तत्त्यूपदार्थ का बेऻित का या भौज्जी या भोगी पदार्थों का आप सही मात्रा में में कुछित समय में अप्रियोग करते हूं उसकी प्रियोग की निभिदा गलत ह होती है तो उसका प्रभाव तो हानिकारक हो सकता है जी हानिकारक प्रभाव होगा और अगर उसका बिधा आपको सही मालूम है तो उसका प्रभाव सही होगा एक सारी बात है कि मालीजी कोई यंत्र आपने किसी को पहना है कुछ यंत्र होते हैं जो आदमी गले में पहन लेते ह और किसी कारण से वो यंत्र उतारने पड़ते हैं, माली के एरपोर्ट पे गया, सेक्योटरी चेक में वो उतारना पड़ा, तो क्या उसे दुबारा फिर पहना दा सकता है या फिर उसे शुद्ध करना पड़ेगा? यंत्र यदि आपने कोई माला धारन कर रखी है, जो किसी संत या महात्मा के द्वारा, सिद्ध, साधक के द्वारा आपको दे गई है, सुद्राज की माला है, तुल्सी की माला है, और किसी रतनाज की माला हैं, यद किसी साधक ने, संत ने, सिद्ध ने, गुरू ने, ब्राम् हैं वो खंडित नहीं होती है लेकिन भोजपत्र आधि पर कामना प्रत्विन भीज से जैसा आपका कारी है आपको सत्रों से भैल लग रहा है और आपने किसी यंत्र बनाया अनुवांजी का रच्छा कोज बनवाया और आपने धारन कर लिया लेकिन आप एक बार उसे उतार द ऐख बार उतार दिया तो वहीं पर उसका प्रभाव समापता है अब इसमेह भी भी बहुत सारे लोग पर्थं डिश्टेया पर्थंबार संबस्ति बहुत सही बातराको नहीं बताते का जय्दिमानको अथवा अव्यिष्ट वी bekommt right तो सही बात नहीं बताते ए लिए में इस तो में खंडित हो सकता है कुछ एक बता देते हैं जैसे कि घर में जनम सूतक हो गया या मरन सूतक हो गया या समसान चले गए तो खंडित हो गया अगर आपने यंट्र कोई धालनकर रखा है और आपके मन में ये विचार आ जाय दो तीन बार अरे मैंने पहन रखा मुझे कोई आपने जिए नहीं वरा इस से आपमान के चलिए यंट्र में उस देवता का जिस द्रामर ने बनाया है उस देवता का मंत लिखा उन्दा की लगा रखे आप उसकी लिस्ट में हो और ये उसका अपमान हो गया और ओदीवता वहीं से उसको छोड़ देगा पिर आपको कोई प्रभाव नहीं दिखाएगा इसलिए अब विश्वांस लाना भी जो है वहां पे याभ्यां बिनाना प्रसंति सद्धा विश्वांस उपनों भवाने संक्रों बंदे रामचीत मानस का पहला ही इस लोग वहां पे कहे दिया कितना सटी किस लोग है और यह चीज हर देगे के लिए लग हुए बवाने-संक्रों बंदे सद्धा विश्वांस ऊपरां याभ्यां बिनाना प्रसंति सिद्धा स्वांत अत्मिस तो सद्धा और विश्वांस उसके प्रत्य होना चाहिए और यदि अब इस्वांस आ गया तो फिर उदे होता, कारे नहीं करेगा, उरुष्ट भी हो सकता है, बल्कि उनुक्सान भी पहुंचा सकता है, यदि आपको लगता है कि ये यंत्र बेशेश प्रभाव नहीं दिखा रहा है, या कुछ है, आप उसे उतारें, प्रणाम करें, अभी तक आपकी बहुत बरी क्रपा रही है, अब मैं आपको स्थान देने जा रहा हूं, उसको किसी जलासे में, सरसम्मान, किसी पीपल के नीचे, आप उसे भी सरजित करते हैं, लेकर अपमान ना करें, जरी सर, मुझे उमीद है कि हमारी वियर्स को बहुत अच्छी जानकारी मिली होगी, अगर आप लोग सर स कंसल्ट करना चाहते हैं, तो आप हमें नीचे दिये वे वाट्साप नंबर पे वाट्साप कर सकते हैं, यहां हमें एमेल कर सकते हैं, support at superastrologer.com पे, अगर आपका कोई भी question is discussion के बारे में, तो आप हमें comments में पूछ सकते हैं, सर आपका आने के लिए बहुत बहुत धन्यवा जैसी दान है